नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। चलिए बढ़ते हैं पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दरअसल दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी खबर सामने आई है। आपने अक्सर देखा होगा कि China उसी टाइम जासूसी जहाज़ों को हिंद महासागर क्षेत्र में भेजता है जब भारत किसी मिसाइल टेस्ट के लिए नोटम वार्निंग जारी करता है। और अब इसके पीछे DRDO ने एक बड़ा खुलासा किया है जो वाकई में एक हैरान कर देने वाला खुलासा है। इसके पीछे रीजन बहुत बड़ा है जो China जानना चाहता है। हाल ही में DRDO की तरफ से ये कहा गया है कि China आखिर ये जानना चाहता है कि भारत की जो यूनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी है, खासकर की जो इसकी मैनुअल ट्रेजेक्टरीज हैं और मल्टीपल फील्ड इंटरचेंजेबल वॉरहेड्स हैं, उनके बारे में वो जानकारी इकट्ठा करना चाहता है। दरअसल DRDO के अधिकारियों का यहाँ पर यह भी कहना है कि जो भारतीय मिसाइल्स हैं वो अपने अनप्रिडिक्टेबल फ्लाइट पाथ्स के लिए जानी जाती हैं और DRDO के द्वारा पिच मैन्यूवर्स के माध्यम से हासिल की गई जो क्षमता है वो दुश्मनों के एयर डिफेंस प्रणालियों के द्वारा उन्हें ट्रैक करना और रोकना मुश्किल बना देती है। हालांकि अभी तक आपने देखा होगा कि China भारत की मिसाइलों को अक्सर कम आंकने की कोशिश करता है, लेकिन इस तरीके की जो गतिविधियां China की तरफ से की जा रही हैं वो जरूर China के दिमाग में एक बड़ा क्वेश्चन मार्क छोड़ती है। यही नहीं, DRDO के अधिकारियों ने कहा कि भारतीय मिसाइलें कई तरीके के हथियार ले जाने की क्षमताएं रखती हैं, जिन्हें कि मिशन की आवश्यकताओं के आधार पर बदला जा सकता है, जिससे कि भारत को स्ट्रेटेजिक एडवांटेज मिलती है एक और परत की, यानी कि एक और लेयर की। इससे पहले दोस्तों China ने अग्नि थ्री और अग्नि फोर जैसी जो इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, इनके बारे में उन्होंने कभी जानकारी एकत्रित नहीं की। लेकिन दोस्तों अग्नि फाइव के आने के बाद China के तेवर बदल गए। अब चीन के जो विशेषज्ञ हैं वो भारत की मिसाइल पावर को कम नहीं आंकते हैं। भारतीय मिसाइल परीक्षणों के दौरान चीनी जासूसी जहाजों की जो उपस्थिति है वो इन क्षमताओं को जो भारत ने हासिल की है उन्हें समझने में China की रुचि को और ज्यादा गहरा कर रही है। यानी कि ये एक तरीके का शतरंज का खेल चल रहा है, भारत की मिसाइल परीक्षण तो दूसरी तरफ China के जासूसी जहाज, और भारत की एडवांस मिसाइल टेक्नोलॉजी China के लिए एक बड़ा चिंता का कारण बन चुका है, जो कि उन्हें इन क्षमताओं पर खुफिया जानकारी इकट्ठा करने के लिए प्रेरित भी कर रहा है। तो आप समझिए दोस्तों, भारत का मिसाइल प्रोग्राम किस लेवल पर पहुंच गया है कि China को मजबूरन होकर जासूसी करनी पड़ रही है और खाली हाथ लौटना पड़ रहा है, जिसका सबसे बड़ा कारण क्या है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अनप्रिडिक्टेबल फ्लाइट पाथ, जिसे कि पिच मैन्यूवर्स के माध्यम से हासिल किया गया है, जो China के लिए एक बड़ा सरदर्द बन रहा है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों Indian Coast Guard यानी कि आईसीजी ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है आर्मर्ड व्हीकल निगम लिमिटेड के साथ, जिसके तहत वो 30 एम एम की C R N ninety one naval guns को खरीदेंगे। और ये जो C R N nine one gun है वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री मेढक के द्वारा तैयार की गई है और ये पहले से ही Indian Coast Guard की सर्विस में भी मौजूद है। और खास बात यह है कि ये स्वदेशी रूप से विकसित हथियार है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। HAL की तरफ से एक बड़ी जानकारी सामने आई है जो कि Tejas mark two fighter jet को लेकर है। HAL ने कहा कि हम Tejas mark two fighter jet का पहला प्रोटोटाइप मार्च 2026 में रोल आउट करेंगे। और इससे पहले भी दोस्तों एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी जो कि तेजस मार्क टू के डिजाइन के साथ साथ इसके एवियोनिक्स और हथियार प्रणालियों को देख रही है, उन्होंने कहा कि अमेरिकी इंजन के साथ ये फाइटर जेट 2025 में अपनी उड़ान भर सकता है। लेकिन HAL ने इसमें थोड़ा सा और संशोधन किया और कहा कि इसका रोल आउट 2026 तक बढ़ा दिया गया है। हालांकि ये जो टाइमलाइन यानी कि समय सीमा में बदलाव किया गया है उसके कारण पता नहीं चल पाए, लेकिन नए फाइटर जेट के प्रोटोटाइप को विकसित करने में जो जटिलताएं हैं, इसके अलावा एडवांस टेक्नोलॉजी है, उनको इंटीग्रेट करने की जो संभावित बाधाएं आती हैं और तकनीकी चुनौतियां जो आती हैं, वो एक वजह हो सकती है इसे थोड़ा सा और लेट करने में। तो नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, हाल ही में आपने देखा होगा कि भारत High-Altitude Platforms पर काफी तेजी से काम कर रहा है, लेकिन अभी तक आपका ध्यान इसमें ज्यादा नहीं गया होगा क्योंकि ऑब्वियस सी बात है टेस्ट तो भारत में होते रहते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो High-Altitude Platforms है वो हमारे Indian Military Surveillance के लिए Game-Changer साबित होने वाले हैं। इससे भारत की जबरदस्त तरीके से निगरानी क्षमता जो है वो बढ़ जाएगी और खास बात यह है कि लंबे समय तक चलेंगे और इस तरीके के जो यूएवी होते हैं वो पारंपरिक एयरक्राफ्ट और सैटेलाइट्स पर एक महत्वपूर्ण फायदा भी प्रदान करते हैं, जो कि सीमा सुरक्षा और मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस के लिए Game-Changer बनाते हैं। और हाल ही में भारतीय नौसेना ने new space research and technologies के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट पर भी साइन किया है, यानी कि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं हैप्स, वो हिंद महासागर क्षेत्र के विशाल विस्तार की निगरानी करेंगे और ये जो नेक्स्ट जनरेशन के प्लेटफॉर्म्स हैं वो 60 दिनों तक हवा में रह सकते हैं, यानी कि ये जो सर्विलांस एयरक्राफ्ट और ड्रोन है उनसे काफी ज्यादा दिनों तक सर्विलांस कर सकते हैं, क्योंकि इनका सीमित इंड्योरेंस टाइम होता है, लेकिन इसका 60 दिनों का होगा। इसके अलावा दोस्तों जो सैटेलाइट्स और गश्ती विमान है उनकी निगरानी के तरीके अलग होते हैं, उनकी सीमाएं बिल्कुल अलग हो जाती हैं और सैटेलाइट्स काफी महंगे हो सकते हैं, साथ ही उनका रिविजिट टाइम भी बहुत लंबा हो सकता है। ऐसे में दोस्तों हैप्स जो है वो बहुत बड़ा टैक्टिकल फायदा यहाँ पर देने वाला है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट पर अस्त्रा मार्क वन हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल के इंटीग्रेशन से संबंधित एक महत्वपूर्ण विश्लेषण परियोजना के लिए टेंडर जारी किया है और यह परियोजना इस इंटीग्रेशन की विश्वसनीयता और सुरक्षा सुनिश्चित करने पर केंद्रित है। दरअसल इस टेंडर में जैसे कि मैंने बताया कि LCA तेजस पर अस्त्र मार्क वन के इंटीग्रेशन के लिए जो विश्वसनीयता और सुरक्षा विश्लेषण है उसकी मांग की गई है और ये विश्लेषण LCA Fighter Jet में अस्त्र मिसाइल के इंटीग्रेशन से जुड़े संभावित जोखिमों को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, जिसमें कि चार स्पेसिफिक सिनेरियोज भी हैं, जिसमें कि पहला कमांडेंट जेटिसन फेलियर, जहां पायलट आपातकालीन स्थिति में मिसाइल को जेटिसन यानी कि गिराने का आदेश दे सकता है, लेकिन जेटिसन तंत्र खराब हो जाता है और मिसाइल विमान से जुड़ी रहती है। दूसरा है नॉन कमांड जेटिसन, तीसरा है कमांडेंट लॉन्च विफलता, इसके अलावा नॉन कमांड लॉन्च यानी कि ये जो संभावित विफलता मोड है इनका गहन विश्लेषण करके परियोजना का लक्ष्य संभावित खतरों की पहचान करना और शमन रणनीतियों को विकसित करना है।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। DRDO अब अपने स्वदेशी रूप से विकसित लाइट टैंक के बेस पर यानी कि आधार पर एक self propelled anti tank gun यानी कि एसपीपीए का विकास कर सकती है। और ये जो प्रस्ताव है वो भारतीय सेना की mobile short range air defence system की 104 यूनिटों की लंबे समय से चली आ रही आवश्यकताओं के जवाब में आया है। भारतीय सेना के self propelled air defence gun missile system programme का उद्देश्य अपनी वायु रक्षा क्षमताओं में महत्वपूर्ण अंतर को संबोधित करना है। DRDO का ये सॉल्यूशन लाइट टैंक चेसिस का फायदा उठाएगा, जो कि इस नए सिस्टम के लिए अत्यधिक मोबाइल प्लेटफॉर्म प्रदान करेगा। और इस एसपीए वेरिएंट में कॉम्प्रिहेंसिव स्वीट ऑफ सेंसर्स और फायर कंट्रोल सिस्टम होंगे, जिसमें कि surveillance and fire control radar, electro optical targeting system, panoramic periscope, forward looking infrared system, laser range finder, thermal sight, TV camera, digital fire control system. और DRDO के द्वारा ये जो प्रस्तावित एसपीए वेरिएंट है, इसकी मारक क्षमता जबरदस्त होगी, जिसमें कि दोस्तों हवाई खतरों से निपटने के लिए DRDO के द्वारा विकसित किया गया very short range air defence system मिसाइलों और क्लोज इन डिफेंस के लिए एक twin thirty M M self propelled anti aircraft weapon को भी इंटीग्रेट किया जाएगा। और ये दोस्तों युद्ध के मैदान में काफी फायदेमंद हो सकती है। और साथ ही ये जो सिस्टम है एसपीए वेरिएंट, वो उभरते खतरों का तेजी से जवाब दे सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, थाईलैंड रॉयल एयरफोर्स के ग्रिपेन Fighter Jet ने चाइनीज एयरफोर्स को काफी हैरान कर दिया। दरअसल एक जॉइंट एक्सरसाइज के दौरान ग्रिपेन Fighter Jet ने China के एस यू सत्ताईस एयरक्राफ्ट्स को आसानी से इंगेज कर लिया, वो भी लॉन्ग डिस्टेंस पर, जिसमें कि China ने करीबन इकतालीस एस यू सत्ताईस फाइटर जेट्स को खोया नौ ग्रिपेन Fighter Jet से। दरअसल दोस्तों आपको मैं बता दूं कि सैब ने इसका ऑफर यानी कि ग्रिपेन का ऑफर भारत को कर रखा है एमआरएफए प्रोग्राम के तहत। हालांकि जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना है कि ये सैब का एक तरीके का शोकेस है अपने फाइटर जेट को एमआरएफए टेंडर में बढ़त दिलाने के लिए, और साथ ही ये कहीं ना कहीं China की भी उस ज़रूरत को पूरा करता है ताकि China अपनी क्षमताओं को, खास करके जो मिसाइल क्षमता है उसको और ज़्यादा इन्हांस कर सके। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, भारतीय नौसेना अब अपने मिग 29 के फाइटर जेट्स की जो ऑपरेशनल लाइफ है उसे बढ़ाएगी, जिसमें कि लोकल इंडियन पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर्स मिलकर काम करेंगे। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी अब जल्द ही एडवांस टर्बोप्रॉप इंजन को तैयार करने वाली है, जो कि स्वदेशी हेल क्लास यूएवी को पावर देगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, एक बार फिर से यमन के हूतियों ने अमेरिका के एक और एम क्यू नाइन रीपर को खत्म कर दिया है। और दोस्तों ये छठा इंसिडेंट है जिसमें कि अमेरिका का ये शक्तिशाली एम क्यू नाइन रीपर खत्म हो गया है, यानी कि साल भर में छह एम क्यू नाइन जो ड्रोन्स हैं वो खत्म किए गए हैं हूतियों के मिसाइलों के द्वारा। और ऐसे में दोस्तों भारत भी एम क्यू नाइन ड्रोन्स को खरीद रहा है। भारत को भी बहुत कुछ सोचना चाहिए इन ड्रोन्स के बारे में जो कि आसानी से मिसाइलों के टारगेट में आ जा रहे हैं। हालांकि इस ड्रोन की अपनी क्षमताएं हैं क्योंकि ये काफ़ी शक्तिशाली ड्रोन माना जाता है, इसीलिए इसे कम आंकने की तो ज़रूरत बिल्कुल मैं नहीं समझता, लेकिन फिर भी अगर ये इतनी आसानी से मिसाइलों के ज़रिए टारगेट हो रहे हैं तो उस चीज़ की जांच होनी चाहिए और उसका डेटा एनालिसिस करके भारत के साथ भी शेयर करना चाहिए कि क्या कमी थी जिस वजह से ये छठा एम क्यू नाइन जो ड्रोन है वो हूतियों के द्वारा खत्म कर दिया गया। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। दोस्तों अमेरिका ने सब क्रिटिकल परमाणु परीक्षण किया है और यह अमेरिका का तीसरा टेस्ट है। अमेरिका की तरफ से बयान आया है जिसमें कहा गया है कि इस हफ्ते की शुरुआत में नेवादा में एक सब क्रिटिकल परमाणु परीक्षण किया गया। ये देश के परमाणु हथियारों के लिए जरूरी डेटा इकट्ठा करने के लिए किया गया है। दरअसल परमाणु विस्फोटक परीक्षण किए बिना इस टेस्ट से परमाणु हथियारों की प्रभावशीलता को परखा गया है। लेकिन दोस्तों इस टेस्ट को न्यूक्लियर टेस्ट पर लगाए गए जो कई तरीके के प्रतिबंध हैं उनके बावजूद भी अभी भी जारी रखा गया है। और उन्नीस सौ बयानवे में परमाणु विस्फोटक परीक्षणों पर रोक अमेरिका ने खुद लगाई है, लेकिन इसके बाद भी अमेरिका ने सब क्रिटिकल टेस्ट करने जारी रखे हैं। हालांकि भारत को भी इसी तरीके के सब क्रिटिकल परीक्षण करने चाहिए ताकि हम भी समय समय पर अपना डेटा इकट्ठा करते रहें। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। जर्मनी ने पहली बार इजराइल के हेरॉन टीपी ड्रोन को खरीदा है। हालांकि जर्मनी पहले इजराइल से उनका एरो थ्री मिसाइल सिस्टम भी ले चुका है, लेकिन ये खास इसलिए माना जा रहा है क्योंकि हेरॉन का इस्तेमाल तो आप सब जानते हैं कि भारत भी करता है और जर्मनी को भी लगा कि ये ड्रोन काफ़ी एडवांस है, इसीलिए उन्होंने इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के साथ समझौता किया, जिसके तहत जो हेरॉन टीपी ड्रोन तैयार किया गया है वो खास तौर पर जर्मनी की सेना के हिसाब से तैयार किया गया है। और हेरॉन टीपी दोस्तों काफ़ी रणनीतिक मिशनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और 2022 में दोस्तों इजराइल से ही हेरॉन ड्रोन भारत ने हासिल किए थे, जिन्हें कि एलएसी पर तैनात किया गया था। भारत के पास हेरॉन वन का एडवांस वर्जन है। तो फिलहाल अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब है, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।